नमस्कार, ek news24 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ तान्या सिंह। जन सुराज के संस्थापक प्रशांत किशोर ने शनिवार को केंद्रीय मंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी के एक गंभीर आरोप का जवाब दिया। मांझी ने नवगठित जन सुराज पार्टी पर आरोप लगाया था कि वह बिहार की चार विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव में मतदाताओं को आर्थिक प्रलोभन देकर अपने पक्ष में मतदान कराने की कोशिश कर रही है। शुक्रवार को इमामगंज में एक रैली के दौरान मांझी ने यह दावा किया था कि जन सुराज मतदाताओं को पार्टी समर्थन के बदले फॉर्म पर हस्ताक्षर करवा रही है और उनकी पार्टी के उम्मीदवार की जीत होने पर प्रति मतदाता एक लाख रुपए देने का वादा कर रही है। यह आरोप उस सीट से जुड़ा है जो मांझी के लोकसभा के लिए चुने जाने के बाद खाली हुई है और जहां से उनकी पुत्रवधू दीपा हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा की ओर से चुनावी मैदान में है। जब प्रशांत किशोर ने तरारी में प्रचार के दौरान इस आरोप पर प्रतिक्रिया मांगी तो उन्होंने इसे पूरी तरह से खारिज किया। किशोर ने मांझी के आरोपों को आधारहीन बताते हुए पलटवार किया और कहा कि मांझी को यह समझना चाहिए कि उनका आरोप कितना अव्यवहारिक है और असंभव है। उन्होंने कहा कि बिहार के हर विधानसभा क्षेत्र में औसतन दो लाख मतदाता होते हैं और अगर जनसुराज सचमुच में हर मतदाता को एक लाख रुपए देने का वादा कर रही है तो यह राशि बेहद विशाल और अव्यवहारिक होती। किशोर ने कहा कि अगर मांझी को सच में लगता है कि जनसुराज इतनी बड़ी धनराशि अपने पास रखती है तो उन्हें केंद्र मंत्री होने के नाते ईडी और सीबीआई जैसी जांच एजेंसियों को इसकी जांच करानी चाहिए। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि मांझी को चुनाव आयोग का ध्यान भी इस मामले पर आकर्षित करना चाहिए ताकि तथ्यों की सच्चाई सामने आ सके। प्रशांत किशोर ने इस बात पर भी जोर दिया कि उन्होंने आईपीसीएससी के संस्थापक के रूप में अपने राजनीतिक परामर्श के करियर को छोड़ दिया है और बिहार में नई पार्टी का गठन किया है। किशोर ने घोषणा की कि उनकी पार्टी का उद्देश्य अगले साल होने वाले बिहार विधानसभा चुनाव में स्वतंत्र रूप से जीत दर्ज कराना है। इस संकल्प के तहत जनसुराज पार्टी ने बिहार की चार विधानसभा सीटों में से इमामगंज, तरारी, बेलागंज और रामगढ़ पर उपचुनाव लड़ने का फैसला किया है। ये उपचुनाव उन सीटों पर हो रहे हैं जो विधायकों के लोकसभा में चुने जाने के कारण खाली हुई है। किशोर ने स्पष्ट किया कि जनसुराज जनता को जोड़ने और राज्य में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए प्रतिबद्ध है। किशोर के बयान से यह भी स्पष्ट होता है कि वह मांझी के आरोपों को एक राजनीतिक चाल मानते हैं और उनकी पार्टी का उद्देश्य चुनाव में अनुशासन और पारदर्शिता के साथ आगे बढ़ना है। जनसुराज ने अपने गठन के समय से ही जनता की भलाई और राज्य के विकास के प्रति अपनी प्रतिबद्धता जताई है। इस उपचुनाव के दौरान किशोर और उनकी पार्टी द्वारा जनता से जुड़ने के विभिन्न प्रयास किए जा रहे हैं और वे चुनावी प्रक्रिया को निष्पक्ष और सही ढंग से आगे बढ़ाने के लिए भी तैयार हैं। जनसुराज द्वारा अपनाई गई यह स्थिति यह दर्शाती है कि पार्टी का प्रमुख उद्देश्य राज्य में पारदर्शी और विकासोन्मुख राजनीति का बढ़ावा देना है। किशोर के अनुसार बिहार की राजनीति में बदलाव की आवश्यकता है और जनसुराज इसी बदलाव के लिए काम कर रही है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए news24। धन्यवाद।